आप एक महान सन्यासी थे जिसके लिए राजा स्वयम सारी सुविधाएं उपलब्द कराते थे ऐसा सन्यासी जिसके पास लोग दूर दूर से ग्यान गरहन करने के लिए आते थे जो लोगों को सत्य की राह दिखाया करते थे जो लोगों की समस्याओं का समाधान करते थे जिनको सभी लोग सर्वस्रेष्ट गुरु मानने लगे थे जिनको लोग भगवान के रूप में पूजा किया करते थे और आज आप अपने वासना के कारण मेरे गुलाम बन गए है रानी की ये सारी बाते सुनकर उस सन्यासी को बड़ा जटका लगा और उसे महसूस हुआ कि वो तो एक सन्यासी है और वो ये सब क्या कर रहा है वो तो इन सारी सुक सुविधाओं को छोड़ कर सांती की तलास में वन में चला गया था जब सन्यासी को सुद बुद आई तो वो जोर जोर से रोने और चिलाने लगा और रानी से कहने लगा मुझे छमा कीजिये महरानी दोस्तों जाने अंजाने में हम कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिनका पस्तावा हमें बाद में होता है हमें जब अपनी गलती का यह सास होता है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और तब तक हम पूरी तरह से बरबाद हो चुके होते हैं तो आखिर हमारे जीवन में वह कौन कौन सी गलतियां है जिसके बारे में हमें पता ही नहीं है और हमें बर्बाद कर रही हैं। तो चलिए आज की कहानी के माध्यम से यही जानेंगे कि इनसान की कौन कौन सी गलतियां उन्हें बर्बाद करती हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों अगर हम अपनी बर्बादी की कारण का पता कर लें तो हमारा जीवन सुखमय हो सकता है बहुत समय पहले की बात है एक नगर में एक धनी सेट रहता था उस सेट के पास सभी तरह की सुख सुख़दाएं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इसलिए संतान के दुख में वो हमेशा चिंतित रहता था एक दिन उसे पता चलता है कि उसकी पत्नी मा बनने वाली है तो वह बहुत प्रसन्न हो जाता है। फिर अपनी पत्नी का खूब ख्याल रखता है और एक दिन उसके घर में एक पुत्र का जन्म होता है। सेठ पुत्र के जन्म पर पहुत ही प्रसन्न था। उसने पूरे नगर में मिठाई बटवाई और उसके खुजी का कोई ठिकाना नहीं था। देखते ही देखते उसका पुत्र बड़ा हो गया और सेठ ने अपने पुत्र को गुरुकुल में भेजने का फैसला किया। ताकि व गुरुकुल में वह बालक अच्छे से सिक्षा गराण करता था। अपने गुरु की सभी आज्याओं का पालन करता था। ऐसे में वह बालक वहां का सबसे होनहार विद्यार्थी बन गया था। गुरुकुल में उस बालक ने सारे वेद, पुराणा और सास्त्रों का अध्य बन गया गुरू भी उस बालक से बहुत ही प्रसन्न थे कि उसने इतनी छोटी सी उम्र में सारा ज्ञान अरजित कर लिया लेकिन कहते हैं कि किसका समय कब बदल जाए यह किसी को पता नहीं होता ऐसे ही एक दिन किसी प्राकृतिक आपदा की वजह से उसके माता-पिता की मृत् उस बालक की सिक्षा पूड नहीं हुई थी और जब उस बालक ने इस खबर को सुना कि उसके माता-पिता इस दुनिया में नहीं रहे उनका सब कुछ बरबाद हो चुका है तो उस बालक का इस सांसारिक मोह हमाया से मन उठ गया उसके बाद उस बालक ने निश्चे किया कि वह गुरुकुल से सिक्षा पूड करने के बाद अपना संपूड जीवन लोगों की भलाई में बैतीत करेगा जब उस बालक की सिक्षा पूड हुई उसके बाद वह बालक सन्यासी बन गया और वह सांसारिक वस्तूओं से दूर हिमाले के जंगल में चला गया वन में जाकर उसने लंबे समय तक तपस्या की तपस्या पूड करने के बाद उस सन्यासी ने लोगों को सिक्षा देना प्रारंब किया समय के साथ साथ उस सन्यासी की चर्चा चारों तरफ होने लगी और बहुत से लोग उनके पास अपनी समस्याओं का समाधान खोजने के लिए भी आने थे उस नगर का राजा बड़ा ही कूर व्यक्ति था जब राजा को उस सन्यासी के बारे में पता चला तो उस राजा ने सन्यासी से मिलने का निश्य किया अगली सुबह राजा अपने महल से निकल कर उस सन्यासी से मिलने के लिए निकल गया और सन्यासी के कुटिया के बाहर जा पहुँचा वहाँ पहुँचकर जब राजा ने उस सन्यासी को देखा तो राजा उस सन्यासी को देखता ही रह गया उसके चेहरे पर एक अलग ही तेज था राजा पहली ही मुलाकात में उस सन्यासी के व्यक्तित्तों से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उसी समझ से अच्छाई की राह पर चलने की ठान ली और मन ही मन सोचने लगा कि इतनी छोटी सी मुलाकात में यह सन्यासी मुझे इतना बदल सकता है तो अगर यह हमेशा मेरे साथ रहने लगे तो मेरी तो जिंदगी ही बदल जाएगी और यही सोच कर राजा सन्यासी से महल में चलने का आगरह किया और यही सोच कर राजा सन्यासी से महल चलने की आग्रह करने लगा राजा का आग्रह सुनकर सन्यासी मना नहीं कर पाये और वह चलने को तयार हो गए फिर राजा सन्यासी को लेकर राज महल की ओर चल दिये राज महल पहुंचने पर राजा ने सन्यासी का खूब आदर सतकार किया और उसके बाद राजा ने सन्यासी को भोजन करवाया भोजन के बाद सन्यासी ने राजा को धन्यवाद कहा और राजा से जाने की अनुमती मांगी यह सुनकर राजा ने कहा कि आप हमारे बगीचे में जब तक चाहे रह सकते हैं आपको यहां पर किसी प्रकार की असुविधा नहीं होगी और आप यहां रहेंगे तो हमारी प्रजा को भी अच्छा लगेगा और हमें भी अच्छा लगेगा यह सुनकर सन्यासी ने राजा का प्रस्ताव से विकार कर लिया उसके बाद राजा ने सेवकों से कहा उसके बाद राजा ने सेवकों से कहा कि सन्यासी महराज के लिए बगीचे में रहने, खाने इत्यादी का प्रबंध किया जाए राजा की आग्यां के अनुसार सेहखों ने एक सुन्दर कुटिया का निर्माड किया उसके बाद वो सन्यासी उसी कुटिया में रहने लगे सन्यासी को उस कुटिया में रहते रहते कई साल बीच गए और इस दोरान राजा ने उनकी खूब सेवा की एक बार एक आवस्य के काम की वज़े से राजा और रानी को दूसरे राज जमें जाना पड़ा इसलिए उन्हों एक सेवादार को सन्यासी की सेवा में निउक्त कर दिया पर उसेवादार राजा के जाने के बाद बीमार पढ़ गया और अपने घर चला गया और कभी लोट कर वापस नहीं आया ऐसे में राजा जब वापस आया तो सन्यासी क्रोध के मारे उस राजा को बहुत कुछ सुनाया और राजा से कहा कि हे राजन जो जिम्मेदारी तुम पूरा नहीं कर सकते तो उसे उठाते हैं क्यों हो तब राजा ने सन्यासी से छमा मांगते हुए कहा कि हे गुरुदेव यदि मुझसे कोई भूल हो गई है तो उसके लिए मैं आप से छमा मांगता हूँ मुझे छमा कर दीजिए और आप अपना क्रोध सांथ कीजिए और क्रिपा करके बताईए कि आपको क्या कश्ट हुआ है यह सुनकर सन्यासी ने कहा कि तुम्हारे जाने के बाद मुझे यहां पर किसी ने भोजन नहीं दिया और मैं बहुत दिनों तक भूखा ही रहा मुझे यहां पर आकर किसी ने पूछा तक नहीं कि मैं किस हाल में हूँ यह सुनकर राजा ने सन्यासी से फिर से छमा मांगी और कहा हे गुरुदेव आज के बाद ऐसी कोई गलती नहीं होगी मुझे छमा करें जब राजा और सन्यासी के बीच बातें हो रही थी तब राणी भी यह सारी बातें छुपकर सुन रही थी और सब कुछ देख रही थी उसके बाद राजा ने सन्यासी को किसी भी सिकायत का मौका नहीं दिया और उसकी खूब सेवा की परन्तु कुछ दिनों बाद राजा को फिर किसी आवस्य के कारे से अपने राज से बाहर जाना पड़ा लेकिन इस बार राजा ने राज से बाहर जाने से पहले अपने राणी को कहा कि जब तक मैं नहीं आऊं तब तक आप स्वयम सन्यासी की देखबाल करोगी यह सुनकर राणी ने कहा कि जी महाराज आप निस्चिन्थ होकर जाईए सन्यासी महाराज की मैं अच्छे से सेवा करूंगी उसके बाद रानी हर रोज भोजन बना कर सन्यासी को भेज देती थी लेकिन एक दिन रानी नहाने के लिए चली गई और सन्यासी को भोजन देना भूल गई सन्यासी ने काफी देर तक भोजन का इंदजार किया लेकिन जब भोजन नहीं आया तो सन्यासी सोच में पढ़ गया कि आज खाना क्यों नहीं आया उसके बाद सन्यासी ने सोचा कि वह खुद महल में जा कर देखेगा कि आखिर अब तक खाना क्यों नहीं आया और फिर वह सन्यासी महल में पहुँच गया जब वह महल के अंदर दाखिल हुआ तो वहां उसकी नजर रानी पर पड़ी रानी के लंबे-लंबे घंने केस जोकी उसके कमर पर लहरा रहे थे उसकी कजरारी आँखे जो देखने मातर से किसी को घायल कर दे उसकी हिरनी जैसी चाल रानी के इतने सुन्दर रूप देखकर सन्यासी चकित हो गया और रानी की सुन्दरता सन्यासी के मन में घर कर गई और वह वहां से बिना कुछ कहे ही अपनी कुटिया में लौट आया सन्यासी रानी के रूप की सुन्दरता को भुला ना सका और वह खाना पिना छोड़ कर अपनी कुटिया में पड़ा रहा सन्यासी अपने विचारों के चलते कई दिनों तक कुछ नहीं खाया जिस वजह से वह बहुत कमजोर हो गया फिर कुछ दिनों बाद राजा वापस लोटे और सन्यासी की हालत का पता चला तो वह सीधे सन्यासी सी मिलने उनकी कुटिया में जा पहुँचे और बोले हे गुरुदेव क्या बात है आपको क्या हो गया है और आप इतने कमजोर कैसे हो गये आखिर आपको किस बात की चिंता है किस गहरी सोच में आप डूबे हुए हो क्या मुझे कोई भूल हो गई है तब सन्यासी ने कहा कि नहीं राजन आप से कोई भूल नहीं हुई है यह सुनकर राजा ने कहा तो फिर आखिर क्या बात है आप मुझे बताईए मैं आपकी परिशानी जरूर हल करूँगा यह सुनकर सन्यासी ने राजा से कहा कि हे राजन मैं आपके राणी की अधुभुत सुन्दर्ता को देखकर उनके विचारों में खो गया हूँ और अब मैं राणी की बिना जिंदा भी नहीं रह सकता यह बातें सुनकर राजा बहुत हैरान हो गया और कुछ देर सोचने के बाद राजा ने उस सन्यासी से कहा मैं आपको राणी दे दूँगा यह बात सुनते ही सन्यासी बहुत परसंद हो गया फिर राजा सन्यासी को लेकर राज महल चले गए और जब राजा सन्यासी को लेकर महल पहुँचे उस दिन राणी ने सबसे सुन्दर वस्तर पहनी हुई थी फिर राजा राणी के पास पहुँचे और राणी से कहा कि आपको इस सन्यासी की मदद करनी चाहिए यह बहुत कमजोर पड़ गए हैं और मैं नहीं चाहता कि किसी ग्यानी पूश की हत्या का कलंक मेरे सर पर लगे उसके बाद राजा ने राणी से पूछा कि क्या आप इस कलंक को अपने सर पर लेना चाहेंगे राजा की आवाज सुनकर राणी ने राजा से पूछा कि आखिर इस सन्यासी के दुख का कारण क्या है तब राजा ने राणी से कहा कि सन्यासी आपके अद्भुत सुन्दर्ता के दिवाने हो गए हैं राजा की यह बात सुनकर राणी ने कहा राजन आप चिंता ना करें आप चिंता ना करें अब आप सब कुछ मेरे उपर छोड़ दीजिए मुझे पता है कि मुझे क्या करना है उससे आपके उपर ना तो सन्यासी के हत्या का पाप लगेगा और नाहीं उससे मेरी पवित्रता का नास होगा रानी की यह बात सुनकर राजा ने रानी को सन्यासी को सौप दिया उसके बाद सन्यासी रानी को लेकर कुटिया में चले गए कुटिया के अंदर दाखिल होकर रानी ने सन्यासी से कहा कि हमें रहने के लिए घर चाहिए हम इस जोपड़ी में नहीं रह सकते यह सुनकर सन्यासी ने राजा के पास गया और राजा से जाकर बोला कि हे राजन हमें रहने के लिए एक घर चाहिए सन्यासी की बाद सुनकर राजा ने उनकी लिए घर का प्रबंद कर दिया फिर सन्यासी रानी को लेकर घर पर पहुँचा जब रानी सन्यासी के साथ उस घर पर पहुँची तब रानी ने कहा कि यह घर तो बहुत गंदा है और इसकी हालत बहुत खराब है मैं इस घर में नहीं रह सकती यह सुनकर फिर से वह सन्यासी राजा के पास गया और राजा के पास जाकर बोला ही राजन आपने जो हमें घर दिया है उस घर की हालत बहुत खराब है सन्यासी की बाद सुनकर राजा ने उस घर की हालत भी ठीक करवा दी उसके बाद फिर रानी घर के अंदर गई और नहा दोकर बिस्तर पर आ गई और सन्यासी भी बिस्तर पर आ गया फिर उसके बाद रानी ने सन्यासी से कहा कि आपको पता है आप कौन हैं और आप अब क्या बन गए हैं आप एक महान सन्यासी थे जिसके लिए राजा स्वैम सारी सुविधाएं उपलब्ध कराते थे। ऐसा सन्यासी जिसके पास लोग दूर दूर से ग्यान गरहन करने के लिए आते थे। जो लोगों को सत्य की राह दिखाया करते थे। जो लोगों की समस्याओं का समाधान करते थे जिनको सभी लोग सर्वस्रेष्ट गुरू मानने लगे थे जिनको लोग भगवान के रूप में भी पूजा किया करते थे और आज आप अपने वासना के कारण मेरे गुलाम बन गए हैं रानी की ये सारी बाते सुनकर उस सन्यासी को बड़ा जटका लगा और उसे महसूस हुआ कि ओ तो एक सन्यासी है और ओ ये सब क्या कर रहा है वह तो इन सारी सुख सुविदाओं को छोड़कर सांती की तलास में वन में चला गया था जब सन्यासी को सुध बुध आई तो वह जोर जोर से रोने और चिलाने लगा और रानी से कहने लगा मुझे च्छमा कीजिए मारानी मैं यह क्या करने जा रहा था मैं अभी इसी वक्त आपको राजा को सौप कराता हूं सन्यासी की यह बाद सुनकर रानी ने सन्यासी से प्रस्न किया कि हे गुरुदेव मेरे मन में भी एक प्रस्न उठ रहा है किर्पया मेरे प्रस्न का उत्तर दीजिए रानी की यह बाद सुनकर सन्यासी ने कहा पूछो तुम्हारा क्या प्रस्न है फिर रानी ने कहा जब आपको उस दिन भोजन नहीं मिला तो आप बहुत कोधित हो गए थे तब मैंने आपका यह रूप पहली बार देखा था और तभी से मैं आपके ब्यवहार में परिवर्तन महसूस कर रही हूँ ऐसा क्यों हुआ गुर्देव? आखिर आपको इतना क्रोध क्यों आया? आपने तो सांति की प्राप्ती कर ली थी रानी की बातें सुनकर सन्यासी ने कहा कि जब मैं वन में था तो मुझे समय पर भोजन नहीं मिलता था लेकिन जब मैं महल में आया तो महल में आने के बाद मुझे सारी सुख सुविधाएं प्राप्त हुई और फिर मैं इन सुख सुविधाओं का आदी हो गया और मुझे इसके प्रतिलगा उत्पन हो गया और फिर मुझे इसको पाने का लालच उत्पन हो गया और जब मुझे यह नहीं मिला तो मेरे अंदर क्रोध उत्पन हो गया फिर सन्याशी ने कहा महरानी अगर इक्षा पूरी ना हो तो क्रोध उत्पन होता है और अगर इक्षा पूरी हो जाए तो लालच बढ़ जाता है पास भूचा और बोला हे राजन मुझे छमा कर दीजी मुझे अपनी गलती का यहसास हो गया है यह लो आपकी रानी मुझे यह सब नहीं चाहिए मैं अपनी इच्छा में वसी भूत होकर यह गलत कार्य करने जा रहा था और अपने जीवन को बरबाद कर रहा था लेकिन अब मुझे सब कुछ समझ आ गया है उसके बाद उस सन्यासी ने कहा कि ही राजन मनुस्य के बरबादी का कारर उसकी चार आधतें बनाती है और दुनिया के हर एक व्यक्ति के अंदर यह चार आवकुन होते हैं लेकिन जो उस पे नियंतरर पा लेता है वह दुख और परिसानियों से बच जाता है और वहीं जो व्यक्ति इन चार दोसों पर नियंतरर नहीं कर पाता है वह बरबाद होने के कगार पर पहुंचाता है यह सुनकर राजा ने कहा यह गुरुदेव आप मुझे वह चार आधतें बताएए जिससे मनुस्य की बरबादी हो जाती है फिर सन्यासी ने राजा को मनुस्य को बरब संवात करने वाली पहली आदत है उसकी इच्छा क्यूंकि इच्छा ही दुनिया के हर एक व्यक्ति के अंदर पहला अवगुण होता है और जो व्यक्ति अपनी आप को नियंत्रण में नहीं रख पाता है वह जीवन में किसी भी जगह सपल नहीं हो पाता है क्योंकि जैसे ही उसकी एक इक्षा पूरी होती है वह दूसरी की ओर भढ़ने लगता है और दूसरी पूरी होती है तो तीसरी इक्षा उसके मन में जाकरित हो जाती है और फिर ऐसा करत करते एक्षाओं पर नियंत्रण ना होने के कारण इंसान के मन में संतोस का भाव नहीं आ पाता है और इसी जाल में उल्जा रहता है दुखी रहता है इसलिए हे राजन जब हम अपनी पर नियंत्रण पा लेते हैं तो हम हमारे मन पर नियंत्रर पा लेते हैं और जब हमारा मन हमारे वस में होता है तो हमें सुख ही सुख की प्राप्ति होती है फिर जो हम चाहते हैं वही हमारे साथ होता है फिर सन्यासी कहते हैं कि हे राजन मनुस्य को बरबाद करने वाली दूसरी आदत है वास वासना का जन्म हमारे मन में उठने वाली इक्छाओं से होता है। जिस प्रकारी इक्छाओं का कोई अंत नहीं होता है। उसी तरह मनुस्य वासना के जाल में फस्ता ही चला जाता है। वासना में वसी भूत होकर इंसान को कुछ भी नजर नहीं आता है आज तक जितनी भी लडाईयां हुई है उसका सबसे बड़ा कारण इस्तिरी को पाने की इक्षा के कारण ही हुई है इस्तिरी के प्रेमे में वसी भूत होकर कई राजा महराजा तो युद्ध में इसलिए हार गए क्योंकि वह लोग इस्तिरियों से रास लीला रचाने में ही रह गए इस्वर ने तो इस्तिरी की उत्पत्ति इस संसार को बढ़ाने के लिए की है लेकिन आज कल लोगों ने इसे वासना का रूप बना लिया है फिर सन्यासी राजा से कहते हैं कि हे राजन मनुस्य को बरबाद करने वाली तीसरी आदत है क्रोध क्योंकि जब मनुस्य के वासना की पूर्ती नहीं होती है तो उसके अंदर क्रोध हुद्पन हो जाता है और जब व्यक्ति को क्रोध आता है तो उस पर उसका नियंतरा नहीं होता है और फिर वो क्रोध में आकर कई गलत नेड़े ले लेता है क्रोध में व्यक्ति दूसरों को भला बुरा कह देता है गालियां भी दे देता है और जब उसका क्रोध सांत होता है तो उन्हें अपनी गल्तियों का यह हसास होता है लेकिन तब तक तो सब कुछ बरबाद हो चुका होता है क्रोध के कारण मनुस्य के कई बने बनाये काम भिगड़ जाते हैं जब मनुस्य के अंदर क्रोध हुत्पन होता है तो वह अंदर से बहुत कमजोर हो जाता है और एक कमजोर मनुस्य जीवन में कुछ नहीं कर सकता उसे कभी भी सफलता नहीं मिल सकती फिर सन्यासी कहते हैं कि हे राजन मनुस्य को बरबाद करने वाली चौथी आदत है लालच हे राजन लालच का फल सदय वही बुरा होता है लालच में पढ़कर हम बहुत लोगों का बुरा कर देते हैं हर मनुस्य के जीवन में ऐसे अवसर अवस्य आते हैं जब वह लालच कर बैठता है और अधिक पाने की लालसा में वो कुछ ऐसा कर जाता है जिसे से जो उसके पास था वो भी खो देता है क्योंकि जैसे ही व्यक्ति की एक इच्छा पूरी होती है उसका लालच भी बढ़ जाता है उसके मन में और कई सारे अकांचाएं जन्म लेने लगती है जो व्यक्ति अपने जीवन में लालच करता है वो काम्याबी से धीरे धीरे दूर हो जाता है अगर हम समय रहते ही अपने लालच को त्याग दें और उसके चक्कर में ना पड़े तो हम एक सफल व्यक्ति अवस्थ बन सकते हैं फिर अंत में सन्यासी कहते हैं कि हे राजन अगर मनुष्य इन चार आदतों को छोड़ देता है तो उसे जीवन में सफल होने से कोई रोक नहीं सकता मैं एक सन्यासी होकर भी इन आदतों में पड़ गया था और खुद को बर्बाद करने चला था इसलिए हे राजन इन चार आदतों से मनुष्य को हमेशा दूर रहना चाहिए तो दोस्तों यह थी आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल पर अभी तक नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले वीडियो देखने क बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद